अभी servant, a servant का क्या काम है? A servant is very useful in the house. He or she helps your mother cook the food and clean the house. अभी घर में आपके मम्मी खाना बाना बनाती रेगी तो जाडू पोचा, कपड़ा सब करने के लिए, घर साफ करने के लिए एक लेडी आती है न? वो बोलते हैं, servant. We have learnt about different people and different kind of work they do. मतलब हमने अभी ये lesson में क्या-क्या सीखा है? बहुत सारे लोग हैं, जो अलग-अलग काम करते हैं, लेकिन हम लोग को कोई ना कोई तरह से हम लोग को मदद करते हैं. We should always respect everyone, no matter what profession they follow. मतलब हम लोग को, सब लोग को प्यार से और उनको इज़त करना चाहिए, उनको respect करना चाहिए, जो भी जाड़ू पोचा करते हैं, कुछ भी करते हैं, लेकिन we have to respect them and love them, उनको इज़त देना चाहिए. Has no one is big or small for the work he or she is doing. मतलब कोई भड़ा चोटा नहीं है, हम लोग का काम जो है, हम लोग को करना चाहिए, और हम लोग को जो भी छोटा काम भी करते रहेंगे, तो उनको हम लोग को इज़त देना चाहिए, प्यार करना चाहिए. All do the best for us, so we must pay respect for them. सब लोग हम को, मतलब जो भी farmers है, servant है, soldiers है, fishermen है, सब लोग अपना अपना काम best करते हैं, करके हम लोग को हमारे घर में आता है, सब सामान आता है, farmers गुरो करते हैं, हमारे घर में बाई आती है, servant आती है, तभी हमारा घर साफ रहता है, तबी सब लोग हम लोग को help करता है पैसे बैंक में डालने से हम लोग का पैसा safe रहता है सब हम लोग को कोई न कोई तरह से हम लोग को help करते हैं तो इसलिए हम लोग को सब लोग को प्यार करना चाहिए और सब को respect करना चाहिए कोई छोटा नहीं है कोई भड़ा नहीं है सब अपना अपना काम करते हैं तो हम लोग उनको रिस्पेक्ट करना चाहिए and we have to love them and respect them